Hi traders, welcome again, welcome to stock market with Ajay. इस वाले वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि एसएमई कंपनी के बारे में जिसका आईपीओ आने वाला है। आईपीओ आ चुका है, एक्चुअली ओपन है आईपीओ, एक दिन हो चुका है और बारह तारीख को ये क्लोज होने वाला है। तो कंपनी के फंडामेंटल्स, Financials, चार्ट तो है नहीं इसमें, तो हम वो नहीं बात करने वाले, लेकिन प्रोडक्ट के बारे में बात करेंगे, रेवेन्यू के बारे में बात करेंगे, तो आपको एक आउटलुक मिल जाएगा कि आने वाले टाइम पे ये स्टॉक चल सकता है कि नहीं चल सकता, और कंपनी की इन्फॉर्मेशन की भी बात करेंगे, और बाकी ग्रे मार्केट प्राइस क्या चल रहा है अभी, और कंपनी का इशू साइज क्या है, कितने शेयर बेचने वाली है, प्रमोटर के पास कितना शेयर है, और सारी चीज़ें। तो चलो फटाफट चलते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कंपनी इनकॉर्पोरेटेड हुई थी दो हज़ार दस में। कंपनी का पूरा नाम है Neelam lines and garments India limited. Uh, देखो ये इसके जो प्रोडक्ट हैं वो समझो क्या क्या प्रोडक्ट है। The company offers a wide range of product including bedsheet, pillow covers, duvet covers, towels, rugs, shirts and other garments, mainly catering to discount retail outlets. Neelam मतलब जो कंपनी है is also engage in supplying high thread count bedding and towel products to discount retail stores and distributor in the USA and Australia. तो मतलब इंटरनेशनली व्यापार भी करती है, इंडिया में भी काम करती है, और ये प्रोडक्ट है कंपनी के पास, इनकी मैन्युफैक्चरिंग करती है। चलो अब ये देख लो कि एसएमई कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। रिटेल के लिए जो बिड प्राइस है वो है बीस रुपये से चौबीस रुपये। ये एक बुक बिल्ड इशू है, जिस पे ज़्यादा बिड आएगा वो वाला प्राइस आपको मिलेगा इशू में। लोट साइज है छः हज़ार शेयर का, बीस रुपये का प्राइस है, मतलब एक लाख बीस हज़ार से एक लाख चौवालीस हज़ार के आसपास आपको पर लोट मिलेगा। देखिए मिनिमम इन्वेस्टमेंट वैल्यू है एक लाख बीस हज़ार और मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट वैल्यू है एक लाख चौवालीस हज़ार, तो उम्मीद है कि एक लाख चौवालीस हज़ार रुपये आपका ब्लॉक होगा। एसएमई है टाइप, रिटेल को कोई डिस्काउंट नहीं है। इशू साइज है तेरह करोड़ रुपए का, मतलब टोटल जो मार्केट से पैसा रेस कर रहे हैं वो तेरह करोड़ रुपए रेस कर रहे हैं, शायद साठ लाख शेयर बेच रहे हैं ये लोग। देखेंगे हम लोग आगे। एच एन आई की बात करें, वो रिटेल वाला कैटेगरी था, ये एच एन आई का है। दो लोट सबसे ज़्यादा और तीन, मतलब कम से कम दो लोट वो अप्लाई कर सकते हैं, मिनिमम तीन लोट अप्लाई कर सकते हैं। सेम टाइप है, सेम शेयर प्राइस रहेगा, सेम लोट रहेगा। आईपीओ ऑफर हुआ था आठ नवंबर को, ऑफर एंड होगा बारह तारीख को, अलॉटमेंट होगी तेरह तारीख को और लिस्टिंग होगी उसके पाँच दिन बाद अट्ठारह तारीख को। चलो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इन चीज़ों पर ध्यान दीजिए। प्रमोटर्स के बाद कौन, प्रमोटर और प्रमोटर ग्रुप के पास शेयर कितने हैं और शेयर का परसेंटेज कितना है, तो एट पॉइंट थ्री एट क्या हुआ भाई, हाँ एट दशमलव आठ दशमलव तीन आठ परसेंट का है, बारह लाख चालीस हज़ार शेयर कांतिलाल जेठवा जो प्रमोटर है, और भाविन जेठवा इक्यासी लाख अट्ठासी हज़ार शेयर इनके पास है, लगभग fifty five point three two percent, और दोनों का मिला के sixty three point seven zero percent, मतलब प्रमोटर के पास sixty three point seven zero percent है। अब प्रमोटर ग्रुप की बात करें तो जानकी जेठवा और मंजुला जेठवा, इनके पास टोटल मिला के लगभग दस दशमलव चार आठ परसेंट है। ये सात लाख पचहत्तर हज़ार और सात लाख पचहत्तर हज़ार शेयर ये दो लोगों के पास है, तो टोटल इनका दस दशमलव फोर एट परसेंट हो गया। तो इनका टोटल प्रमोटर और प्रमोटर ग्रुप का मिला के seventy four point one eight percent है।
ओके, थोड़ी कंपनी के Financials और शेयर कैपिटल की बात कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर चीज़ें समझ में आएंगी। फटाफट देखते हैं हम लोग। देखिए पहला वाला कॉलम है वो है सब्सक्राइब इशू एंड हाँ issued subscribed and fully paid up share capital, तो यहाँ से कम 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 ज़्यादा। उसके बाद अब अगर आप नेटवर्थ की बात करेंगे तो वो भी लगातार बढ़ी है। उसके बाद अगर आप रेवेन्यू की बात करेंगे तो यहाँ पर एक डिप है, लेकिन ये वाला आप देखेंगे कि 78 से अब ये आंकड़ा लाख करोड़ में है तो इसको आप लाख में है तो करोड़ में डिवाइड करने के लिए आप डिवाइड बाय सौ कर लीजिएगा पूरे आंकड़े का। ये प्रेजेंटेशन मेरे TELEGRAM पे मिल जाएगा, प्लीज़ वहाँ पर चले जाना, पीडीएफ के फॉर्म में आपको मिल जाएगा। आप चाहें तो अपना पर्सनली इसमें रिसर्च कर सकते हैं, इसको देख के अगर वीडियो में समझ नहीं आए और इसको अगर आपको और देखना हो। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो 41.53 लाख था, फिर 298.58 लाख हुआ, 2023 में ये दो सौ सैंतीस लाख हुआ, फिर 2023 के एंड में दिसंबर 31 में वो 102 लाख, मतलब आप बोलें कि 103 लाख है। बेसिस और डिल्यूटेड में डिल्यूटेड में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। नेट एनएवी पर शेयर आप देखेंगे तो वो भी लगातार बढ़ा है और नीचे वाला कॉलम टोटल बोरोइंग्स देखेंगे तो वो भी बढ़ी है। अभी एसएमई कंपनी है, इनमें ऐसे ही आपको Financials मिलेंगे, सारी एसएमई कंपनीज वैसे मिलेंगे, लेकिन हाँ कुछ ऐसी कंपनीज होंगी जिसमें Financials काफ़ी शानदार मिलेंगे, इसमें थोड़े से मिले जुले हैं, ये आप देख लेना। हाँ, ये प्रोडक्ट के ये वाला जो सेगमेंट है सबसे इंपॉर्टेंट है, 2021, 2022, 2023 और 2024 मान लीजिए आप इसको। यहाँ पर हम प्रोडक्ट की कैटेगरी और उसका रेवेन्यू कितना कहाँ से आ रहा है वो देखेंगे। आप इस चीज़ पर ध्यान दें और इस चीज़ पर ध्यान दें, ठीक है। रेवेन्यू और कितने परसेंट रेवेन्यू है आप ये देखेंगे। अब इस वाले कॉलम को एक बार देख लो, सबसे पहले लास्ट वाला, तो आपको चीज़ें समझ में आएंगी। देखो बेडशीट से 57.24% का रेवेन्यू आता है, मतलब बेडशीट अगर नहीं बिकी या वो, वो जो क्लाइंट है वो क्लाइंट मुकर गए या नहीं लिया या उनको नहीं बिका या सस्ते में मांगा, तो ये पूरा प्रॉफिट खराब कर देगी, क्योंकि 57% हिस्सेदारी भाई की है रेवेन्यू में। चलो दूसरा वाला जो है पिलो पेयर्स है, फिर टॉवल्स है जिनके 1.28% रेवेन्यू आता है जिनसे। नेपकिन और हैंड टॉवल में 0.38% का रेवेन्यू है, शर्ट्स और टी शर्ट में 0.26% का रेवेन्यू है। फिर रोटेप ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट और इंपोर्ट लाइसेंस ये वाला देखेंगे तो यहाँ पर 35% का है। तो ये वाले दो जो प्रोडक्ट हैं, एक ये वाला और एक ये वाला बेडशीट वाला, ये आपके मेन है। इनको आपको आने वाले समय में देखना है कि इस तरीके के प्रोडक्ट से रेवेन्यू में चेंज कितना आ रहा है या कोई चेंज हो रहा है क्या कि उसका रेवेन्यू इससे ज़्यादा आ रहा है या इसमें इस प्रोडक्ट में रेवेन्यू ज़्यादा आ रहा है या किस तरीके से प्रभावित हो रही है चीज़ें, ये आपको देखना पड़ेंगी। ठीक है भाई साहब, ये आप बाकी शीट देख लेना, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए स्ट्रेंथ और वीकनेस की बात करें तो इस कंपनी में स्ट्रेंथ तो बहुत ज़्यादा है नहीं। अब देख लो, to cater the growing demand from their existing customer to meet the requirements of new customer they intend to invest the Embroidery machines which will help to improve the efficiency and the quality of work. बहुत सिंपल है। और रिस्क की बात करें तो मैं जो चीज़ रिस्क को, आप पहले इसको पढ़ लो। Their business predominantly focus on bedsheet which makes them particularly susceptible to fluctuations in demand. Any shift in consumer preference have the potential to significant impact their business as well as influence the operation outcome and financial standing. में यही चीज़ आपको बता रहा था कि पहले तो आपको अगर वो मैंने जो पहले बेडशीट वाली बात बताई, वो नीचे वाला एक जो कॉलम था जहाँ पर पैंतीस परसेंट रेवेन्यू आ रहा था जिस प्रोडक्ट से या सेगमेंट से, वो चीज़ें इसको इफेक्ट कर सकती है। अगर क्लाइंट अगर उस प्रोडक्ट के क्लाइंट अगर चेंज हो जाते हैं या कुछ दिक्कत आ जाती है, डिमांड में दिक्कत आ जाती है, तो वो कंपनी के लिए एक माइनस पॉइंट है। ओके, तो यही थी इसकी आईपीओ की डिटेल। SME IPO है, एचएनआई और रिटेल में कोई डिस्काउंट नहीं है। स्ट्रेंथ वीकनेस मैंने आपको बता दी, उसके अलावा मैंने बता दिया है कितनी चीज़ें हैं और लगभग साठ लाख शेयर ये डिल्यूट करने वाले हैं। और ग्रे मार्केट प्राइस मैंने बात नहीं की है, वो चौबीस रुपये के आसपास ही है भी GMP जिसका प्राइस है, तो फ्लैट इसकी लिस्टिंग हो सकती है। बाकी अप्लाई करना नहीं करना आप अपना डिसीजन खुद लेंगे। और मुझे बताइए वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में, और आप किस तरीके की वीडियो चाहते हैं प्लीज़ बताइएगा। Thank you for watching, subscribe कर लेना और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ।